आप सभी पीएफ मेंबर्स को बता दो भैया, बहुत ही बड़ी खुशखबरी है आप सभी पीएफ मेंबर्स के लिए। और आपको पहले खुशखबरी की थोड़ी सी हिंट दे देता हूँ। हिंट ये है कि अब आप अपने आधार कार्ड, पैन कार्ड से भी ऑनलाइन अपने पीएफ में अपना फादर नेम करेक्शन कर पाएंगे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी पीएफ मेंबर्स के लिए पीएफ की एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी लेके आ चुका हूँ, बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ लेके आ चुका हूँ, एक बहुत ही अच्छा अपडेट लेके आ चुका हूँ, वो भी पीएफ में ऑनलाइन फादर नेम करेक्शन को लेकर, फादर नेम चेंज करने को लेकर। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना है। आप सभी पीएफ मेंबर्स को बता दूं कि ईपीएफओ ने ऑनलाइन पीएफ में फादर नेम करेक्शन करने को लेकर एक बहुत ही बड़ा बदलाव किया है, एक बहुत ही बड़ा अपडेट किया है, एक बहुत ही बड़ा चेंजमेंट किया है, जो कि आप सभी पीएफ मेंबर्स के लिए जानना बेहद जरूरी है। और उसके बारे में कंप्लीट जानकारी इसी वीडियो में मैं आप सभी पीएफ मेंबर्स को देने वाला हूं कि कहां पर अपडेट किया गया है, क्या अपडेट किया गया है। आप सभी पीएफ मेंबर्स को बता दूं भैया, बहुत ही बड़ी खुशखबरी है आप सभी पीएफ मेंबर्स के लिए। और आपको पहले खुशखबरी की थोड़ी सी हिंट दे देता हूँ। हिंट यह है कि अब आप अपने आधार कार्ड, पैन कार्ड से भी ऑनलाइन अपने पीएफ में अपना फादर नेम करेक्शन कर पाएंगे, चेंज कर पाएंगे। जी हाँ, ईपीएफओ ने फादर नेम करेक्शन करने को लेकर बहुत ही बड़ी आसानी कर दी है, मतलब कि भैया सिंपल कर दिया है प्रोसेस को। टेंशन मत लीजिए, कंप्लीट अपडेट, कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में आप सभी पीएफ मेंबर्स को देने वाला हूं। तो चलिए फटाफट चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर। तो यहाँ पर इस वक्त आप लोग देख सकते हो, मैं आप लोग को बता दूं कि ईपीएफओ ने एक नया सर्कुलर जारी किया है। यहाँ पर मैं आप लोग को निशान लगा के बता देता हूँ। यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर 370 नंबर सर्कुलर है, SOP standard operating procedure SOP for processing joint declaration. अब देखिए यहाँ पर जो पीडीएफ है ना, हमें इस पर क्लिक कर देना है। मैं आपको भाई आ, इस जो भी ये सर्कुलर है इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ठीक है। यहाँ पर हमने पीडीएफ पर क्लिक कर दिया, आप लोग देख सकते हैं जो पीडीएफ है वो हमारे सामने ओपन होकर आ चुकी है। अब देखिए ये सर्कुलर है कब जारी किया गया है, यहाँ पर ये जारी किया है 11 मार्च 2024 को, ठीक है। किन्हें जारी किया गया है, जितने भी पीएफ के ऑफिसेज हैं, जितने भी अपने इंडिया में हेडक्वार्टर्स हैं, जितने भी अपने एसीसी या जितने भी जोनल ऑफिसेज हैं, रीजनल ऑफिसेज हैं, सारे पीएफ ऑफिसेज को ये सर्कुलर जारी किया गया है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए नीचे मैं आप लोगों को बताता हूँ, यहाँ पर देखिए सब्जेक्ट क्या है, मतलब क्यों जारी किया गया है, standard operating procedure SOP for processing joint declaration for member profile updation in EPFO। मतलब कि भैया जो पीएफ में करेक्शन करते थे, मेंबर की प्रोफाइल अपडेट करते थे, मतलब करेक्शन वगैरह करते थे, नाम, date of birth, father name जो भी ठीक करते थे, उसके रिगार्डिंग ये यहाँ पर सर्कुलर जारी किया है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए नीचे, यहाँ पर जो काम की बात है ना, जो मुद्दे की बात है, वो मैं यहाँ पर आप लोग को बताता हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है, आ, यहाँ पर आप देखिए कि अब आप कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स अपने पीएफ में अपना फादर नेम करेक्शन करने के लिए कर पाएंगे, लगा पाएंगे। यहाँ पर देखिए पहला डॉक्यूमेंट क्या है, आ, यहाँ पर आप देखिए Aadhaar card of the member bearing the father mother name. जी हाँ, मतलब बड़ी खुशखबरी है कि अगर आपको पीएफ में कोई भी करेक्शन करना है तो फादर नेम करेक्शन करना है खासकर, तो अब वहां पर आप मेंबर का आधार कार्ड लगा पाएंगे जहां पर उनका फादर या मदर नेम प्रिंटेड होगा, जो भी आपको करेक्शन करना है, ठीक है। मतलब कि भैया यहाँ पर क्लियरली मेंशन्ड है कि अब आप आधार कार्ड से जहां पर आपका father name mother name printed होगा उससे अपने पीएफ में करेक्शन कर पाएंगे। समझ आ गया। अब यहाँ पर देखिए दूसरी चीज़ और, ये डॉक्यूमेंट्स पहले अलाउड नहीं थे, मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। दूसरी चीज़ और, यहाँ पर पैन कार्ड, जी हाँ, अब आप पैन कार्ड से भी, जहां पर आपका फादर नेम पैन कार्ड में तो होता ही है, तो पैन कार्ड से भी अपने पीएफ में फादर नेम वगैरह करेक्शन कर पाएंगे, ठीक है। बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। मतलब जब मैंने वीडियो बनाई थी ना फादर नेम करेक्शन की, तो लोग मुझसे कह रहे थे कि सर प्लीज़ आप हमें बताइए, डॉक्यूमेंट्स तो हमारे पास अवेलेबल ही नहीं है। तो खासकर भैया पीएफ ऑफिस ने हमारी सुन ली, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पैन कार्ड से भी आप करेक्शन कर पाएंगे। तीसरी चीज़, टेंथ और twelfth school certificate marksheet bearing father mother name, मतलब कि भैया आ, आप टेंथ या ट्वेल्थ की मार्कशीट भी लगा सकते हैं अपने पीएफ में फादर मदर नेम करेक्शन करने के लिए लेकर जो भी आप करेक्शन करना चाहते हैं, मतलब ये डॉक्यूमेंट्स वैलिड कर दिए गए हैं पूरी तरीके से, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए ड्राइविंग लाइसेंस भी आप लगा सकते हैं, ठीक है। अब देखिए मतलब कुल मिला के भैया आप फादर मदर नेम जो भी करेक्शन करना है वो काफ़ी ज़्यादा आसान कर दिया गया है ईपीएफओ द्वारा, क्योंकि भैया यहाँ पर ध्यान रहे दो डॉक्यूमेंट्स लगेंगे अगर आपका माइनर करेक्शन है, मतलब कि कुछ डिजिट चेंज करने, कुछ अल्फ़ाबेट चेंज करना है, रमेश से महेश करना है, तो ये आप कह सकते हैं कि थोड़ा सा चेंजेस हो गया, तो यहाँ पर आपको कुछ दो डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। अदरवाइज पूरा नाम ही चेंज करना है, ठीक है, या दो स्पेलिंग से आपको ज़्यादा चेंज करनी है तो आपको तीन डॉक्यूमेंट्स लगाने पड़ेंगे। लेकिन मुझे ऐसा लगता है ये सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स भैया हर एक बंदे के पास होते ही हैं, तो अब आसान हो गया है। अब देखिए एक ज़रूरी चीज़ और बता दूं कि अभी आप करेक्शन करने जाओगे ना तो वहाँ पर अभी आपको ये सारे डॉक्यूमेंट्स लगाने के ऑप्शन नहीं मिलेंगे, तो वहाँ पर आप अदर डॉक्यूमेंट पे क्लिक करके यहाँ पर इनकी पीडीएफ फाइल बना के लगा सकते हैं। तो सब कुछ मैंने आप लोगों को बता दिया। कैसा लगा आपको यह अपडेट? ये सर्कुलर तो बहुत लंबा है, लेकिन जो काम की बातें हैं वही मैंने आप लोग केवल बताई हैं। तो कैसा लगा आपको ये अपडेट, प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। धन्यवाद दोस्तों।